अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, दिस इज़ इब्राहिम। देखें यार, लास्ट अटैम्प्ट जून तेईस की uh, जो हमारी हुई CFAP six ADVANCED AUDIT AND ASSURANCE, ठीक है। uh, बहुत सा बच्चा अनफॉर्चुनेटली इस, इस एडवांस ऑडिट के पर्चे में फेल हुआ है, ठीक है। ओवरऑल बीस बाईस परसेंट पच्चीस परसेंट रिजल्ट आई कैप का इसमें आ रहा होता है, जो कि एक अच्छा रिजल्ट होता है, सही। अदरवाइज इससे पहले तो दस बारह परसेंट, तेरह परसेंट, चौदह परसेंट। देखिए यार, इस सेशन का पर्पज़ क्या है? इस सेशन का पर्पज़ ये है कि मैं आपसे जो लास्ट अटैम्प्ट के सवाल थे वो आपके साथ डिस्कस करूँगा, पूरा सवाल आपके साथ बैठ के रीड करूँगा, किस तरीके से सोचना चाहिए था, किताब की हेल्प लेनी चाहिए थी, किताब की हेल्प नहीं लेनी चाहिए थी, क्या लिखना था, क्या नहीं लिखना था, क्या गलतियाँ हुई, ए टू जेड सारी चीज़ें इंशाल्लाह इस सेशन में आपके साथ डिस्कस करूँगा। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जी हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, सही, मजीद हमें इस सब्जेक्ट में क्या करना चाहिए, बिकॉज एक हाईली जजमेंटल और प्रैक्टिकल बेस्ड पेपर है, ठीक है। तो उसके पास पूछने के लिए क्वांटम बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तो हमारी मजीद इसमें स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। स्टार्ट करते हैं हम। हमारे पास जो पहला सवाल एज यूजुअल जो आता है वो आता है एडवांस ऑडिट एंड एश्योरेंस में। पहला सवाल जो हमारे पास आता है वो आता है discuss the audit risk in the above situation, discuss the audit risk that exist in the above scenario. और हमारे पास सवाल ही कितने नंबर का था? सवाल हमारे पास था कोई ये बीस नंबर का। बच्चों ने सबसे सबसे बड़ी गलती इसमें क्या कर दी? बच्चों ने सबसे बड़ी गलती इसमें ये कर दी कि बच्चों ने रिस्क के साथ साथ प्रोसीजर्स भी मेंशन कर दिए। बच्चों रिस्क के साथ साथ प्रोसीजर्स भी मेंशन कर दिए। प्रोसीजर्स रिक्वायरमेंट नहीं थी, प्रोसीजर्स रिक्वायरमेंट नहीं थी, रिस्क रिक्वायरमेंट थी, रिस्क रिक्वायरमेंट थी। अच्छा, तो सबसे पहली गलती बच्चे ने ये करी कि जी उसने प्रोसीजर्स भी मेंशन कर दी। अच्छा, जिस बच्चे ने प्रोसीजर मेंशन नहीं करे तो उसने ज़बरदस्ती रिस्क बनाए, मतलब उसको आप बीस नंबर के लिए उसको रिस्क लिखने थे, तो उसने हरकत क्या करी, उसने ज़बरदस्ती रिस्क बनाने की कोशिश करी, वो रिस्क जो कि एग्जिस्ट नहीं करते थे। तो अगर पहली बार आई कैप की हिस्ट्री में बीस नंबर का सवाल सिर्फ ऑडिट रिस्क से आ जाए, प्रोसीजर नहीं पूछे उसने, तो बच्चे की सोच छः सात रिस्क तक गई थी, लेकिन उसको ये समझ में नहीं आ रहा था कि छः सात रिस्क से मैं ऑडिट प्रोसी छः सात रिस्क से किस तरीके से मैं ड्राफ्टिंग से बीस नंबर सिक्योर कर सकता हूँ और पूरे बीस नंबर सिक्योर कर सकता हूँ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, सही है। तो मैं आपके साथ एक काम ये करता हूँ, सुकून से हम बैठ के सवाल भी रीड करते हैं। आ, आपको थोड़ा सा अरसा हो गया होगा सवाल पढ़े हुए, साथ में सवाल भी रीड कर लेते हैं और थोड़ा बहुत एक ब्रेनस्टॉर्म करते हैं। अगर इसके सजेस्टेड आंसर देखें तो मैंने इसका सजेस्टेड आंसर ऑलरेडी बनाया हुआ है प्यारे बच्चों। मैं कोशिश करूंगा इसको इतना क्लास में अभी इसको डिटेल में रीड ना करूं, आ, इसको मैं व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह पे शेयर कर दूंगा आपके साथ। और उसके जो एक अलग से डिटेल सेशन जो हमारा रेगुलर बैच चल रहा है इस वक्त दिसंबर तेईस का और जून चौबीस का, उसमें हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी जो हमसे गलतियाँ हुई हैं, क्या सोचना चाहिए था, किस तरीके से लिखना चाहिए था, वो मैं आपके साथ बैठ के डिस्कस करूँगा। देखें यार, सवाल की इन्फॉर्मेशन पढ़े हम, तो सवाल की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, Your firm Asif Ghani and Company Chartered Accountant has been appointed as the auditor of SL, which is listed on the Pakistan Stock Exchange. By list हुआ है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, and engaged in the business of software development and trading. The appointment was made due to the boards of directors dissatisfaction with the previous auditor's performance. The previous auditor was removed after only two years.
The board of director believe that the previous auditor was inefficient in their work and that the changes recommended by them often proved erroneous as SL management rarely agreed to them. अब अगर इस सवाल को आप गौर से पढ़ें प्यारे बच्चों, इस एक पैराग्राफ में, वैसे तो हम रिस्क का सवाल ड्राफ्ट करते हैं, पूरा सवाल पढ़ते हैं, लेकिन हम एक काम ये करेंगे, हर पैराग्राफ को पढ़ के उसके ऊपर रिस्क आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। देखें, अगर मैं इस सवाल को रीड करूँ और इस पहले पैराग्राफ को रीड करूँ, कुछ खतरनाक वर्ड मुझे दिख रहे हैं प्यारे बच्चों, कुछ खतरनाक वर्ड दिख रहे हैं। पहला खतरनाक वर्ड है मेरे पास कि मैं लिस्टेड हूँ, सही है। और दूसरा ख़तरनाक वर्ड ये है कि मैं डिससेटिस्फैक्शन है मेरे ऑडिटर के साथ, पिछले ऑडिटर के साथ डिससेटिस्फैक्शन थी, वो बहुत से चेंजेस रिकमेंड करता था। अच्छा, सवाल में अगर आप देखें, आप अपॉइंट हो चुके हैं, तो वो प्रोफेशनल क्लियरेंस ये वाली चीज़ें इतनी रेलिवेंट नहीं है, बिकॉज आप ऑडिट एक्सेप्ट कर चुके हैं ना प्यारे बच्चों। इस एक पैराग्राफ में दो रिस्क बड़े इंपॉर्टेंट है बच्चों, इस एक पैराग्राफ में दो रिस्क बड़े इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला रिस्क ये आपका फर्स्ट ईयर है, सबसे पहला रिस्क आपका फर्स्ट ईयर है, सही है। अब जब फर्स्ट ईयर है तो बच्चा जो इसकी रिस्क की ड्राफ्टिंग करता है वो बड़ी अजीब से करता है, सही है। इसी पैराग्राफ को अगर मैं देखूं तो इसमें मेरे पास सबसे पहला जो रिस्क आ जाएगा प्यारे बच्चों, सबसे पहला जो रिस्क आ जाएगा वो आ जाएगा फर्स्ट ईयर, कि this is my first year, first year audit, ठीक है। अच्छा, इस फर्स्ट ईयर ऑडिट से मेरे पास क्या रिस्क हो सकता है इसको सुनिएगा। अब बच्चा यहाँ पे कहता है कि जी नॉर्मली जो एक गलत कॉन्सेप्शन है कि फर्स्ट ईयर रिस्क है तो मेरा डिटेक्शन रिस्क यहाँ पे बहुत ज़्यादा होगा, आ, मैं क्या कहते हैं मिस स्टेटमेंट को डिटेक्ट नहीं कर सकूँगा। यार ये रिस्क नहीं होता, सही है। ऑडिट रिस्क की बात कर रहा है वो, ठीक है। जब ऑडिट रिस्क की बात कर रहा है तो जब फर्स्ट ईयर ऑडिट होगा तो पहला रिस्क ये होगा कि जी पिछले साल में कोई मिस स्टेटमेंट एग्जिस्ट कर रही होगी, पिछले साल में कोई मटीरियल मिस स्टेटमेंट एग्जिस्ट कर रही होगी। और दूसरा रिस्क ये हो सकता है कि जी अकाउंटिंग पॉलिसीज़ कंसिस्टेंटली अप्लाई नहीं होंगी, अकाउंटिंग पॉलिसीज़ कंसिस्टेंटली अप्लाई नहीं होंगी, अकाउंटिंग पॉलिसीज़ ओपनिंग की अप्रोप्रिएट नहीं होंगी। तो आप समझ रहे हैं मैंने पहले रिस्क के अंदर मजीद दो रिस्क बता दिए, क्योंकि बीस नंबर का सवाल है भाई, बीस नंबर का सवाल है। तो मैंने कहा फर्स्ट ईयर ऑफ ऑडिट है तो इसकी वजह से मेरे पास दो रिस्क अराइज हो सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मेरे पास रिस्क अराइज होगा वो ये होगा कि जी पिछले साल एक मटीरियल मिस स्टेटमेंट एग्जिस्ट करती है और सेकंड चीज़ कि जी अकाउंटिंग पॉलिसीज कंसिस्टेंटली अप्लाई नहीं हुई। तो यार देखें इस तरीके से है ना आपने एक रिस्क के अंदर मजीद दो सब रिस्क बता दिए कि ये ये पॉसिबल रिस्क हो सकते हैं, बिकॉज सवाल उसने आपसे बीस नंबर का पूछा था। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, और एक और सबसे बड़ा मसला कि देखें कंपनी लिस्टेड है, कंपनी हमारे पास लिस्टेड है और पिछले साल ऑडिटर से डिससेटिस्फैक्शन है, तो इसका मतलब है एक और रिस्क हमारे पास ये हो सकता है, एक और रिस्क हमारे पास हो सकता है और वो रिस्क हमारे पास हो सकता है फ्रॉड का। एक और हमारे पास रिस्क हो सकता है और वो रिस्क किस चीज़ का हो सकता है, फ्रॉड का हो सकता है। बिकॉज देखिए कंपनी लिस्टेड भी है, टेक्नोलॉजी सेक्शन में या टेक्नोलॉजी क्या कहते हैं सेक्टर में काम कर रही है, और सबसे इंपॉर्टेंट पिछले सालों की एक अंडरस्टैंडिंग है कि भाई पिछले साल भी ऑडिटर कोई मिस स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करता था और वो उससे एग्री नहीं हो रहे होते थे और मैनेजमेंट उससे एग्री नहीं कर रही होती, तो इसका मतलब है मैनेजमेंट ओवरराइड ऑफ कंट्रोल का भी यहाँ पे रिस्क एग्जिस्ट करता है मेरे प्यारे बच्चों को। यहाँ तक बात समझ आती है? तो मैंने पहले पैराग्राफ से अच्छे खासे रिस्क आइडेंटिफाई कर दिए और मैं आगे जाके सवाल पढ़ता रहता हूँ और देखता रहता हूँ कि ऊपर जो इन्फॉर्मेशन है उससे मजीद कोई रिस्क आइडेंटिफाई हो सकता है कि नहीं हो सकता।
उसके बाद मेरे पास बैलेंस शीट और पीएनएल दी हुई है। बैलेंस शीट और पीएनएल अगर मैं देखूँ तो मेरे पास property plant and equipment significantly increase करा है, ये एक सोचने समझने वाली बात है। इनटेंजिबल एसेट्स भी अगर आप देखें तो सिग्निफिकेंटली इंक्रीज करा है। कॉन्ट्रैक्ट एसेट्स को भी देखूँ तो सिग्निफिकेंटली इंक्रीज कर रहे हैं मेरे पास। शेयर कैपिटल सेम है। रेवेन्यू अगर मैं देखूँ सिग्निफिकेंटली इंक्रीज कर रहा है और इसके अलावा मेरे ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ग्रॉस मार्जिन भी इंक्रीज कर रहे हैं। मैं एक काम ये करता हूँ कि ऊपर जो सवाल दिया हुआ है उसको नीचे इन्फॉर्मेशन से लिंक करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि मेरे पास दिया हुआ है रेवेन्यू, सही है जी, और मैं देख लेता हूँ सवाल में मुझे रेवेन्यू की कोई इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि नहीं दी हुई। तो company's revenue is derived from various sources primarily through sale of the off the shelf software, bespoke software projects, regular software updates and end to end solutions in the form of short term and long term project. प्यारे बच्चों सुनिएगा मेरी बात को, एक मैं एक प्रोडक्ट नहीं बेच रहा, एक सर्विस नहीं दे रहा, मैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट और उसके साथ सर्विसेज भी दे रहा हूँ और वो शॉर्ट फॉर्म भी है, लॉन्ग फॉर्म भी है। इसको थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा। The company secured two large development project from a financial institution based in the Middle East, leading to a major increase in the contract asset by the year end. तो मिडिल ईस्ट से मुझे एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट भी मिला था। अगर मैं इस इन्फॉर्मेशन को देखूं तो एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है प्यारे बच्चों, एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि यहाँ पे हमारे पास एक चीज़ ट्रिगर कर चुकी है जिसका नाम है I F R S fifteen, ठीक है, I F R S. अब बच्चे ने नॉर्मली गलती क्या करी कि I F R S fifteen का एक रिस्क लिख कर आ गया बच्चों, एक ही रिस्क लिख कर आ गया रेवेन्यू का, सही है कि रेवेन्यू गलत रिकॉर्ड हुआ होगा। यार जब बीस नंबर का सवाल है आपके पास और इन्फो देखें ये इन्फॉर्मेशन दी ना one two three four five six, जब ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है तो आपने तो ये काम करना था, आपने कहना, आपने सोचना था कि यार इस पॉसिबल सिनेरियोज में क्या क्या रिस्क हो सकते हैं मेरे पास, क्या क्या रिस्क हो सकते हैं। इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करिएगा कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बात करूँ रेवेन्यू की, तो इसको समझिएगा कंपनी बहुत सारे प्रोडक्ट्स देती है और वो प्रोडक्ट शॉर्ट फॉर्म में भी होते हैं और वो प्रोडक्ट लॉन्ग फॉर्म में भी होते हैं, सही, लॉन्ग प्रोजेक्ट भी होते हैं, शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट भी होते हैं। सबसे पहला मसला तो मेरे प्यारे बच्चों ये आ जाएगा कि सवाल में कंपनी का जो बिजनेस है, कंपनी का जो बिजनेस है इसमें बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है, बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है and the risk is, risk is कि ट्रांजैक्शन प्राइस को उस परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन में सेटिस्फाई नहीं किया होगा। सबसे पहला मसला तो आपने ये अराइज करना था। उसके बाद आपने करना था शॉर्ट फॉर्म भी था, लॉन्ग फॉर्म भी था, तो जो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट होते हैं उसमें तो आपने स्टेज ऑफ कंप्लीशन वगैरह को डिटरमाइन करना होता है। There is a risk stage of completion management ने सही डिटरमाइन नहीं की होगी, सही है। और आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जब हमारे पास परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन एक से ज़्यादा है तो ट्रांजैक्शन प्राइस को, ट्रांजैक्शन प्राइस को परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन में सही से एलोकेट नहीं किया होगा और ओवरऑल इन सारे प्रोसेस में मेरी अकाउंटिंग पॉलिसी जो होगी वो अप्रोप्रिएट नहीं होगी। तो आप समझ रहे हैं, आपने रेवेन्यू पे एक रिस्क आइडेंटिफाई करा, बीस नंबर का जब उसने सवाल पूछ, पूछा है तो आपने बड़ा सोचना था, आपने कहा था ये भी हो सकता है, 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 सही है, बिकॉज आपने प्रोसीजर्स थोड़ी लिखने थे।
अगर आपने प्रोसीजर्स लिखने होते तो आप टेंशन लेते कि मैं पहला लिखूं, दूसरा लिखूं, तीसरा लिखूं, चौथा लिखूं। आपने तो चार रिस्क अगर लिख देते हो, उसके अगेंस्ट में आपने सोलह प्रोसीजर लिखते हो तो पूरा सवाल पूरा तीन घंटे तो आप ये कर रहे होते हैं। सवाल बीस नंबर का है, प्रोसीजर उसने आपसे नहीं पूछा तो आपने थोड़ी सी कॉमन सेंस इस्तेमाल करनी थी और आपने कहना था कि जी ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है। तो टेक्निकली स्पीकिंग सिर्फ रेवेन्यू के अंदर आप पेपर में एक रिस्क लिख कर आए, या तो बच्चे ने एक रिस्क के अगेंस्ट चार प्रोसीजर लिख दिए गया, या बच्चा सिर्फ एक रिस्क लिख कर आ गया। मैं एक रिस्क के अंदर और और करके और और करके मैं बेतहाशा उसको मज़ीद सब रिस्क बता रहा हूँ कि रेवेन्यू में ये ये मसले हो सकते हैं, और इसी तरीके से मैं एक अच्छे बीस मार्क्स सिक्योर कर चुका हूँ। और ये जितने भी चार रिस्क अगर आप देखें, ये चार रिस्क वो हैं जो कि आई के पहले भी पूछ चुका है, हम क्लास में बेतहाशा प्रैक्टिस भी कर चुके हैं। दी ओनली थिंग इज़ कि तीन घंटे में आप किस तरीके से परफॉर्म करते हैं प्यारे बच्चों, सही है। तो अगर आप देखें तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे, अगर आप मेरे आंसर में भी देखें तो मैंने और करके ये सारी चीज़ें यहाँ पे ऑलरेडी कवर कर दी हैं कि जी यहाँ पे more than one performance obligation है, ट्रांजैक्शन प्राइस को सही एलोकेट नहीं किया होगा, लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है तो रेवेन्यू सही से एस्टिमेट नहीं किया होगा बिकॉज एक रेलिवेंट मेजरमेंट मेथड होगा जिसको कंपनी ने फॉलो नहीं किया होगा। तो इस तरीके से तीन चार रिस्क आपको आइडेंटिफाई करने थे। इसी तरीके से अगर आप ओपनिंग बैलेंस वाला देखें तो मैंने कहा ओपनिंग बैलेंस में भी मटीरियल मिसस्टेटेड और, और लिखा है मैंने accounting policies may not be consistently applied. ये दोनों वर्ड मैंने कहाँ से लिखे? ये दोनों वर्ड मैंने आइजा 510 से कॉपी करें बिकॉज आइजा 510 का ऑब्जेक्टिव ये है कि पहला काम ये चेक कर लो कि ओपनिंग बैलेंस के ऊपर सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस ले लो, क्यों? ताकि कोई मटीरियल मिसस्टेटमेंट एग्जिस्ट ना कर रही हो। और दूसरा काम ये इवैल्यूएट कर लो कि अकाउंटिंग पॉलिसी सही है, बिकॉज अगर ओपनिंग अकाउंटिंग पॉलिसी गलत है तो बैलेंसेस ही गलत होंगे। तो मैंने ये दोनों चीज़ें लिख दी। तो मैंने एक रिस्क नहीं लिखा, आप इसको एक रिस्क ना समझें, ये एक के अगेंस्ट मैंने दो रिस्क लिखे हैं। इसको आप ये दूसरा रिस्क ना समझें, दूसरे रिस्क के अगेंस्ट मैंने कोई चार, तीन से चार रिस्क उसको पेपर में बताएं प्यारे बच्चों के। यहाँ तक बात समझ आती है हमें। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। Until March 2022, 95% of the company's business came from North American clients. However, during the year ended 31 March 2023, the company has witnessed substantial growth in business from the Middle East and Pakistan. Despite this increase during the year ended 31 March 2013, 50% of the income is still generated from North America, 35% from Middle East and 15% from Pakistan. This rise in sales is mainly attributable to the company's strategic decision to establish a dedicated division catering to client in Pakistan and Middle East. प्यारे बच्चों, तो इसको एक चीज़ समझने की कोशिश करेगा। यहाँ पे एक मसला तो ऑपरेटिंग सेगमेंट का था कि आपका नया सेगमेंट तैयार होकर आ रहा है। सेकंड सबसे बड़ा मसला जो कि हमारे पास एक जेनेरिक मसला होता है कि जी अगर आप फॉरेन सेल्स कर रहे हो, अगर आप फॉरेन सेल्स कर रहे हो तो इसका मतलब यह है कि जी आपने सही करेंसी रेट यूज़ नहीं किया होगा, आपने करेंसी रेट को सही यूज़ नहीं किया होगा। इसके अगेंस्ट दो रिस्क हैं प्यारे बच्चों। पहली चीज़, जो मेरे पास जिस डेट पे ट्रांजैक्शन है उस डेट पे आपने रेट सही नहीं लिया। दूसरी चीज़, अगर उससे करस्पॉन्डिंग मेरा कोई मॉनेटरी एसेट या मॉनेटरी लाइबिलिटी है लेट से, उसको मैंने ईयर एंड पे सही से रीवैल्यू नहीं किया होगा। तो मैं एक रिस्क आइडेंटिफाई नहीं कर रहा, एक रिस्क की हेडिंग के अंदर मैं और करके उसको दो सब रिस्क आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। To promote the foreign exchange inflow in Pakistan, the government has granted S L, इसको डिफरेंट कलर से कर लेते हैं थोड़ा सा। The government The to promote the foreign exchange inflow in Pakistan, the government has granted SL a land and building for expanding its operation. The government has set a sales target of USD 100 million to be achieved within 5 years. The increase in the property and equipment is mainly a result of this grant. तो इसको मैं लिंक कर लेता हूँ ऊपर प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट से कि मेरा प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में जो सिग्निफिकेंट इंक्रीज आ रहा है प्यारे बच्चों, वो इस इंफॉर्मेशन की वजह से आ रहा है। अच्छा, अगर इस इंफॉर्मेशन की वजह से आ रहा है तो मसला क्या है? आप सबने पेपर में बिल्कुल सही लिखा प्यारे बच्चों, बिल्कुल सही लिखा। क्या लिखा कि भाई I S twenty का मसला है, I S twenty government grant का मसला है, ठीक है, I S twenty government grant का मसला है। मैं भी कुछ इसी तरीके से लिख देता हूँ कि भाई किस चीज़ का मसला है। मसला इस चीज़ का है, गवर्नमेंट ग्रांट का रिस्क है। लेकिन गवर्नमेंट ग्रांट पे रिस्क क्या है प्यारे बच्चों? सही है, पहला रिस्क समझने की कोशिश करिएगा। पहला रिस्क गवर्नमेंट ग्रांट कंडीशन पे डिपेंडेंट है और the risk इसके मैनेजमेंट कंडीशन को अचीव नहीं कर सकेगी, और जब कंडीशन ही अचीव नहीं होगी तो फिर ये गवर्नमेंट ग्रांट किस चीज़ की, तो फिर तो ये आपकी गवर्नमेंट ग्रांट नहीं है। सही है, पहली चीज़ अगर कंडीशन मैनेजमेंट को लगता है कि अचीव हो जाएंगी तो दूसरा रिस्क क्या होगा? दूसरा रिस्क ये होगा कि कंपनी ने इसको अकाउंट फॉर सही नहीं किया होगा। क्या मतलब अकाउंट फॉर सही नहीं किया होगा? कि there is a risk सारी की सारी गवर्नमेंट ग्रांट को आज रिकॉर्ड कर ली होगी, और होना क्या चाहिए I S twenty के हिसाब से? I S twenty के हिसाब से ये over the life of the asset, जिस एसेट के लिए आपको एक ग्रांट मिली है उस एसेट का एक्सपेंस कब कब जाएगा, आपने उसके ऊपर उसको रिकॉग्नाइज करना होगा। तो अगेन आपने पेपर में शायद एक रिस्क आइडेंटिफाई किया था, मैं एक रिस्क के अंदर दो से तीन सब रिस्क उसको आइडेंटिफाई करके दे रहा हूँ। पहली चीज़ कंडीशन अटैच्ड है, मैनेजमेंट ने condition, there is a risk ji condition पूरी हो ही ना सके, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि जी मैनेजमेंट ने अगर कंडीशन पूरी हो भी जाती है तो मैनेजमेंट ने उसको अकाउंट फॉर सही नहीं किया होगा, there is a risk management सारी की सारी इनकम आज रिकॉर्ड कर ले बच्चों। क्या यहाँ तक बात समझ आती है हमें? थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। इंक्रीज इन इंटेंजिबल एसेट, इसको कुछ अलग कलर से हम हाईलाइट कर लेते हैं। Increase in the intangible asset can be attributed to two reasons. दो रीजंस हैं बच्चों। Firstly, during the year the company has revalued its intangible assets which were previously carried at cost, resulting in a revaluation surplus. These intangible primarily consist of customer support software acquired by SL in 2018। दो इन्फॉर्मेशन दी है। पहली इन्फॉर्मेशन कह रहा है दो वजूहात से बढ़ी है। पहली वजूहात कि कंपनी ने अपने इंटेंजिबल एसेट्स को रिवैल्यू करा है जो कि पिछले सालों में कॉस्ट में कैरी हुआ करते थे, जिसकी वजह से एक रिवैल्यूएशन सरप्लस आया है। अगर आप इंटेंजिबल एसेट्स को देखें तो इंटेंजिबल एसेट इस वजूहात की वजह से मेरे पास बढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों, ठीक हो गया। अच्छा जी, अगर इस इन्फॉर्मेशन को अगर आप देखें तो मैनेजमेंट ने अपनी इस इन्फॉर्मेशन को अगर मैं गौर से देखूं तो मैनेजमेंट ने अपनी अकाउंटिंग पॉलिसीज़ को चेंज किया, ऐसा ही है। There is a change in accounting policy.
तो प्यारे बच्चों पहला रिस्क क्या हो सकता है, मतलब क्या रिस्क हो सकता है? पहला रिस्क ये हो सकता है कि change in accounting policy may not provide relevant and reliable information. क्यों भाई? देयर इज अ रिस्क कि जी आपकी एक्टिव मार्केट इंटेंजिबल इंटेंजिबल एसेट की एग्जिस्ट ही ना करती हो, आपकी एक्टिव मार्केट इंटेंजिबल एसेट की प्यारे बच्चों एग्जिस्ट ही नहीं करती। जब एक फेयर वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करती तो फिर आप फेयर वैल्यू पे लेके कैसे आ सकते हो? ये पहला रिस्क था। दूसरा रिस्क इसी से रिलेटेड कि ठीक है भाई मान लिया फेयर वैल्यू एग्जिस्ट करती है, लेकिन दूसरा रिस्क ये है कि आपने शायद फेयर वैल्यू सही डिटरमाइंड नहीं की होगी। दूसरा रिस्क आपका कि आपने फेयर वैल्यू सही डिटरमाइंड नहीं की होगी। आपकी यहाँ तक बात समझ आ रही है? आप एक जेनेरिक रिस्क लिखकर आ गए प्यारे बच्चों, आप एक जेनेरिक रिस्क लिखकर आ गए। उस रिस्क के अंदर आपने सारी पॉसिबिलिटीज़ बतानी थी कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। ये मुझे लगता है अपेरेंटली बच्चे ने थोड़ी सी गलती करी है, ठीक है। अच्छा, सेकेंडली इसको मैं थोड़ा सा डिफरेंट कलर से हाईलाइट करता हूँ। Secondly the development of a The development of a state-of-the-art website has also contributed to the increase. This website has enabled SL to showcase its projects and collect the client data for bespoke projects. यहाँ पे दो मसले आ गए प्यारे बच्चों, यहाँ पे दो मसले हैं। सबसे पहला मसला, आपने एक state of the art website बनाई है। सबसे पहले तो आप ये चैलेंज कर दें कि भाई अच्छा रिस्क किस चीज़ का है? इंटेंजिबल एसेट का। यहाँ लिख देते हैं, चलें किस चीज़ का रिस्क है भाई? रिस्क हमारे पास है इंटेंजिबल एसेट्स का। और हमारे पास रिस्क क्या है? पहला रिस्क है आपने वेबसाइट कैपिटलाइज कर दी। अबे भाई वेबसाइट कैपिटलाइज करी है तो पहला तो रिस्क आप ये कर देंगे भाई वेबसाइट शायद कैपिटलाइज नहीं होनी चाहिए, वेबसाइट तो कैपिटलाइज नहीं होनी चाहिए, मैनेजमेंट का शायद रिकग्निशन क्राइटेरिया पूरा ना हुआ हो, सही है, ये आपका डेवलपमेंट फेज के एक्सपेंडिचर ही ना हो। दूसरी चीज़ के चलिए जी मान लिया, मान लिया कैपिटलाइज होनी भी चाहिए, तो देयर इज ए रिस्क कुछ एक्सपेंडिचर ऐसे होंगे जो कि रिसर्च फेज से परटेन करते होंगे और मैनेजमेंट ने उसको भी क्या कर दिया होगा, कैपिटलाइज कर दिया होगा। तो दो जो हमारे पास पॉसिबल रिस्क अराइज हो सकते हैं वो ये। अब आप समझने की कोशिश करिएगा यहाँ पे कि यहाँ पे जो वेबसाइट है ये मैंने development cost of the this has been capitalise, भाई इसको फेयर वैल्यू में लेके क्यों नहीं आए, इसको फेयर वैल्यू में लेके क्यों नहीं आए? ऊपर वाले फर्स्टली वाले को फेयर वैल्यू पे लेके आए हुए हो, नीचे वाले को फेयर वैल्यू पे लेके नहीं आए हुए, तो इसका मतलब है एक और रिस्क प्यारे बच्चों आपके पास अराइज हो गया, एक और रिस्क अराइज हो गया कि देयर इज अ रिस्क पूरी क्लास ऑफ एसेट को शायद कंपनी ने कैपिटलाइज फेयर वैल्यू पे, फेयर वैल्यू पे ना लेके आई हो, जो कि हमारे पास एक क्लास ऑफ एसेट का भी रिस्क होता है। आपने रिस्क लिखते हुए आपने टेंशन क्यों लिखनी थी, आपने प्रोसीजर थोड़ी लिखने थे प्यारे बच्चों, तो फिर तो आप सारे पॉसिबल रिस्क लिखते हैं। अच्छा, इसी तरीके से थोड़ा सा और आगे बढ़े। Due to a high turnover, due to a high turnover of key development staff, the company has implemented a new scheme of offering interest-free loan for the purchase of vehicle and for housing related expense such as purchasing or construction a house. These loans are repayable over a maximum period of 2 years. जहां बच्चे ने सवाल देखा कि जी high turnover of key development हो रहा है, हाई टर्नओवर हो रहा है, हाई टर्नओवर हो रहा है, बच्चे ने फ़ौरन से कहा कि जी यहाँ पे फ्रॉड के रिस्क चांसेस ज़्यादा हैं, क्यों? कंट्रोल्स वीक है। प्यारे बच्चों फाइनेंस में टर्नओवर नहीं हो रहा, फाइनेंस में टर्नओवर नहीं हो रहा, डेवलपमेंट स्टाफ जो टेक्नोलॉजी डेवलप करता है उसमें टर्नओवर आ रहा है, सही है। उसमें जब टर्नओवर आ रहा है तो तब फ्रॉड, जो फाइनेंस का बंदा होगा अगर वहाँ पे चेंजेस बार बार आ रही है तो फ्रॉड का रिस्क ज़्यादा होता है। यहाँ पर तो स्टाफ डेवलपमेंट है यार, वो तो टेक्नोलॉजी वगैरह बना रहा है, तो उसमें आपने फ्रॉड का रिस्क कैसे लिख दिया? नहीं नहीं, अगर यहाँ पे हो रहा है तो उसको रोकने के लिए आप लोन्स दे रहे हो और लोन्स आप इंटरेस्ट फ्री लोन दे रहे हो, तो यहाँ पे आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आ गया और आपने कहा जी there is a risk, management ने शायद प्रेजेंट वैल्यू इसकी सही डिटरमाइन नहीं की होगी, उसको मार्केट वैल्यू से डिस्काउंट नहीं किया होगा, और दूसरे से अगर डिस्काउंट किया भी होगा तो जो रेट मैनेजमेंट ने यूज़ किया होगा वो रेट करेक्ट नहीं होगा। तो अगेन मैं एक रिस्क आइडेंटिफाई नहीं कर रहा, एक रिस्क के अगेंस्ट में दो दो ऑडिट रिस्क उसको बता रहा हूँ कि ये सारी की सारी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं प्यारे बच्चों। क्या यहाँ तक हमें बात समझ आती है? तो हमने थोड़ा सा चीज़ों को इस तरीके से देखना था और इस तरीके से एनालाइज करना था। इसका एक अच्छा कॉम्प्रिहेंसिव आंसर, इसका एक अच्छा कॉम्प्रिहेंसिव आंसर कि मैंने हर जगह पे अगर आप देखें तो मैंने कोशिश ये करी है कि ये और का वर्ड लिख के, और का वर्ड लिख के जितने मैक्सिमम मैं रिस्क बता सकता हूँ उसको बता दूँ और बड़े आराम से बीस नंबर सिक्योर कर लूँ। ये हमें पेपर में अटैम्प्ट करना था, ठीक है। तो ये आंसर मैं व्हाट्सएप ग्रुप पे भी शेयर कर दूंगा और जो हमारा रेगुलर बैच चल रहा है उस पर हमारी एक डिटेल डिस्कशन होगी। ये वीडियो स्पेशली आप लोगों के लिए कि आपको पता चल जाए कि यार आप इस अटैम्प्ट में फेल क्यों हुए और आपने अब स्ट्रेटजी आपकी क्या होनी चाहिए, सही है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में आते हैं प्यारे बच्चों। Question number two, evaluate the above matters identified by the audit team and state the audit procedure that should be performed in this respect. तेरह नंबर का प्यारे बच्चों सवाल आ गया हमारे पास, सही है, तेरह नंबर का सवाल आ गया है। अगर इस सवाल को हम देखें, the R L has developed an e commerce platform to sell apparel, daily wear and footwear. The platform sells R L's product as well as those of the other retailers. ये सबसे ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन है भाई, ये सबसे ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन है, सही है। इसको थोड़ा सा अलग कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ मैं। The platform sells the company's product as well as those of the other retailers. इसका मतलब है आप अपना माल भी बेचते हैं और अपने अलावा थर्ड पार्टी का माल भी बेचते हैं। यहाँ पे बस मैं एक वर्ड लिख रहा हूँ प्यारे बच्चों, जिसका नाम है third party. During the course of the audit, the audit team has identified the following matters. कौन से फॉलोइंग मैटर्स हैं, आ जाइए जिसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। The company maintains the stock of its own products at its warehouse and also at the suppliers facilities. Again थोड़ा सा मसला आ गया भाई, इसको वापस से करें, इसको वापस से करें। हम कहते हैं कि भाई यहाँ पे अगेन एक और ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन है कि कंपनी का जो स्टॉक है वो अपने वेयर हाउस में भी होता है और सप्लायर्स की फैसिलिटी में भी लोकेट होता है थ्रू आउट द कंट्री. इसका मतलब है कि आपके पास, आपके पास अगेन यहाँ पे एक वर्ड आ गया थर्ड पार्टी। अगेन आपके पास यहाँ पे एक वर्ड आ गया थर्ड पार्टी। समझने की कोशिश करेंगे, सवाल बड़ा आसान था, बस बच्चे से मसला ये हुआ कि जो सवाल के अंदर दो वर्ड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे वही उसने स्किप कर दिए, ठीक है।
All orders are sent to RL warehouse for the quality check and packaging before being dispatched to the customer. एक और ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन आ गई, एक और ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन आ गई और वर्ड लिखा हुआ आ रहा है all. All orders are sent to the company's warehouse for quality check and packaging before being dispatched to the customer. सही है। अच्छा, डिस्पैच कौन करता है? The platform sells the company's product as well as those of the other retailers. All the orders are sent to RL warehouse for, इसका मतलब है ये वाले जो अदर रिटेलर्स का माल भी आता है बेचने के लिए, वो पहले कंपनी के वेयर हाउस में आता है, वहाँ पे पैकेजिंग वगैरह होती है, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट होता है। और मेरा अपना माल भी डिफरेंट वेयर हाउस वगैरह में पड़ा हुआ है, डिफरेंट सप्लायर के पास पड़ा हुआ है। जब मेरे पास ऑर्डर आता है मैं उससे मंगवा लेता हूँ, पैकेजिंग वगैरह करता हूँ, फिर उसको बेचता हूँ। सही है। अच्छा, ये इतनी सी इन्फॉर्मेशन, तो इसका मतलब है ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास कोई छः से सात नंबर की होगी। छः से सात नंबर का सवाल था, टोटल सवाल तेरह मार्क्स का था, तो ये सवाल मेरे पास कुछ छः से सात मार्क्स का बनता है। इसका सबसे आसान चीज़ क्या थी प्यारे बच्चों, अगर मैं आपकी जगह होता मैं करता क्या, मैं एक बड़े आराम से, मैं एक बड़े आराम से इसको समझने की कोशिश करता कि आप ये देख लें कि मसला है क्या। मसला ये है इन्वेंट्री, ठीक है, मसला है इन्वेंट्री। अच्छा, आपकी इन्वेंट्री, आपकी इन्वेंट्री, आपकी इन्वेंट्री है, आपकी इन्वेंट्री कहाँ पड़ी हुई है? आपकी इन्वेंट्री आपके पास पड़ी हुई है, सही है। और आपकी इन्वेंट्री एक और जगह पे भी पड़ी हुई है भाई, कहाँ पड़ी हुई है? आपकी इन्वेंट्री एक और जगह पे भी पड़ी हुई है, कहाँ पड़ी हुई है? सप्लायर के पास पड़ी हुई है, सप्लायर के, सप्लायर्स के पास, सप्लायर की फैक्ट्री या सप्लायर के वेयर हाउस, जो सवाल में लिखा हुआ है, सही है। तो आपकी, आपकी इन्वेंट्री आपके पास भी पड़ी है और आपकी इन्वेंट्री सप्लायर के पास भी पड़ी है। अच्छा, इन्वेंट्री से रिलेटेड एक और ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन है प्यारे बच्चों, और वो ख़तरनाक इन्फॉर्मेशन क्या है कि इन्वेंट्री में, इन्वेंट्री में, इन्वेंट्री में थर्ड पार्टी की इन्वेंट्री भी पड़ी हुई है, बिकॉज आपका जो प्लेटफॉर्म है वो रिटेलर्स की इन्वेंट्री भी बेचता है, तो डिफरेंट रिटेलर्स की इन्वेंट्री भी आपके पास पड़ी हुई है प्यारे बच्चों। तो इसका मतलब है सवाल में ख़तरनाक चीज़ें क्या हैं? सवाल में ख़तरनाक चीज़ें ये हैं कि सवाल में एक ख़तरनाक चीज़ ये है, सवाल में एक ख़तरनाक चीज़ ये है, सवाल में एक ख़तरनाक चीज़ ये है, सही है। ये हमारे पास थी। और सवाल और छः नंबर का सवाल है, उसमें से भी वो आपसे कह रहा है प्यारे बच्चों, उसमें से भी वो कह रहा है evaluate the above matter as identified by the audit team. तो आपने क्या करा? तो ये जो मैंने आपके सामने डायग्राम बनाई है प्यारे बच्चों, जैसे डायग्राम बनाई है, ये इवैल्यूएशन है। क्या मतलब इवैल्यूएशन का? कि जी कंपनी के वेयर हाउस में कंपनी की इन्वेंट्री भी पड़ी हुई है और थर्ड पार्टी की इन्वेंट्री भी पड़ी हुई है, और कंपनी के बुक्स में जो इन्वेंट्री रिकॉर्ड हुई हुई है वो कंपनी के वेयर हाउस में नहीं पड़ी हुई, वो थर्ड पार्टी के पास पड़ी हुई है। तो एक थर्ड पार्टी की इन्वेंट्री आपके पास पड़ी और आपकी इन्वेंट्री थर्ड पार्टी के पास पड़ी है। यार बच्चों ये सवाल था, उसने बस आपको सवाल में कंफ्यूज किया है। डायग्राम अगर आप बनाएं, थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्म करें, तो आपके पास ये इवैल्यूएशन से आपने डायग्राम बना ली तो दो से तीन मार्क्स आपको मिल गए, चार से पाँच मार्क्स आपको सिक्योर करने और किताब में लिखे हुए हैं, ये किताब में लिखे हुए हैं। अगर मैं इसका आंसर आपको बताऊँ।
तो अगर मैं सवाल की इंफॉर्मेशन को मैं इस तरीके से देखूं, सवाल की इंफॉर्मेशन को अगर मैं इस तरीके से देखूं, the warehouse inventory includes the other retailers inventory, मतलब थर्ड पार्टी की inventory, the company's inventory are at the third. बस ये इवैल्यूएशन थी, दो मार्क्स आपको यहाँ पे मिल गए। और ये आपने कैसे कंक्लूड करा, सवाल में ये सारी इंफॉर्मेशन आपके पास मेरे प्यारे बच्चों लिखी हुई थी, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा। मैं एक काम ये करता हूँ, मुझे वेरीफाई करना है, सही है। अच्छा, सबसे पहली चीज़ तो आप इसको पकड़ लेना यार, सबसे पहली चीज़ तो आप इसको पकड़ लें कि भाई इन्वेंट्री, इन्वेंट्री, इन्वेंट्री से रिलेटेड क्या प्रोसीजर होते हैं, सही है। जो इन्वेंट्री मेरे पास पड़ी है, जो इन्वेंट्री मेरे पास पड़ी है उससे रिलेटेड क्या, मैं मैनेजमेंट का प्रोसेस समझता हूं कि भाई मैनेजमेंट किस तरीके से इन्वेंट्री काउंट कर रही है, सही है। मैं मैनेजमेंट के प्रोसेस को ऑब्जर्व करूंगा, ये कैफ सेवन, कैफ एट का टॉपिक है, सही है। मैनेजमेंट के प्रोसेस को ऑब्जर्व करूंगा, मैं सैंपल बेसिस पे मैं इन्वेंट्री को टेस्ट करूंगा, मतलब फिजिकली इंस्पेक्ट करूंगा और इन्वेंट्री को रिकाउंट करूंगा, इन्वेंट्री को रिकाउंट करूंगा। मैनेजमेंट प्रोसेस में बस आपने ये चीज़ लिखनी थी कि मैनेजमेंट का प्रोसेस ये किस तरीके से इंश्योर करता है टू बाइफरकेट कि इसमें से कौन सी इन्वेंट्री हमारी है, इसमें से कौन सी इन्वेंट्री हमारी है और कौन सी इन्वेंट्री सप्लायर की है। बस आपने इन चीज़ों को देखना था, सही है। और जो इन्वेंट्री से रिलेटेड मुझे डॉक्यूमेंट्स लेने होते हैं कट ऑफ वगैरह के, मैं वो ऑब्टेन। बच्चों चार पांच तो प्रोसीजर मैंने यही लिख दिए, सही है। अच्छा, फिर उसके बाद मेरी इन्वेंट्री में, मेरी इन्वेंट्री में वो इन्वेंट्री भी जो कि सप्लायर से परटेन करती है, तो आपने प्रोसीजर लिख दिया कि मैनेजमेंट का प्रोसेस क्या है। एक और स्टेप भी आप लिख सकते हैं, टेस्ट ऑफ कंट्रोल, ठीक है। अच्छा, अब जो इन्वेंट्री मेरी बुक्स में रिकॉर्ड हो रही है और पर, परटेन करती है थर्ड पार्टी पे, थर्ड नहीं मेरी बुक्स में रिकॉर्ड हुई हुई है और पड़ी भी थर्ड पार्टी के पास है। यार थर्ड पार्टी के पास पड़ी हुई है प्यारे बच्चे, तो मुझे पता है मैं क्या कर सकता हूँ। आपने कुछ नहीं करना था, आइज़ा 501 खोलना था। आइज़ा 501 आपको इतने मज़े मज़े के प्रोसीजर बताता है। आइज़ा 501 कहता है जाके वो इन्वेंट्री काउंट कर लो, जैसे ये सारे काम यहाँ पे कर रहे हो यही काम वहाँ पे कर लो। पहला काम ये कर लो। दूसरा काम, एक काम ये करो कि तुम काउंट नहीं कर सकते जाके, तुम किसी और ऑडिटर को इंगेज कर लो, वो तुम्हारे बिहाफ पे काउंट कर लेगा। आप ये काम करवा लें। आप ये भी नहीं काम करवा सकते तो उसको आप कंफर्मेशन भेज दो और कंफर्मेशन में कहो कि मुझे बता दो कि भाई ये जो इन्वेंट्री है इसकी एग्जिस्टेंस कैसी है, कंडीशन कैसी है और क्या वाकई में इतनी इन्वेंट्री आपके पास पड़ी हुई है कि नहीं पड़ी हुई। प्यारे बच्चों ये सारे प्रोसीजर, ये सारे प्रोसीजर आइज़ा 501 में ऑलरेडी लिखे हुए थे, ये ऑलरेडी लिखे हुए थे। मैं कंफर्मेशन रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, मैं इंस्पेक्ट कर सकता हूँ, मैं अनदर ऑडिटर को एंगेज कर सकता हूँ, मैं उसके सर्विस ऑडिटर की थर्ड पार्टी इंटरनल कंट्रोल की रिपोर्ट देख सकता हूँ, मैं उससे डॉक्यूमेंट्स वगैरह देख सकता हूँ कि ठीक है भाई सप्लायर के पास आपकी इन्वेंट्री पड़ी तो कोई डॉक्यूमेंट तो दिखाओ, कोई जीडीएन बना होगा, कोई जीआरएन बना होगा, कोई परचेज इनवॉइस होगी, कोई सेल्स इनवॉइस होगी, कोई करस्पॉन्डेंस होगी, कोई तो डॉक्यूमेंट दिखाओ। आप ये डॉक्यूमेंट कर सकते थे, मैं बेतहाशा पेपर में लिख सकता था प्यारे बच्चों, सही है। और अगर आप देखें तो इस सवाल को मैंने क्वेश्चन से ये लिया।
सही है, इसकी इवैल्यूएशन मैंने ऐसे करी, ठीक है। और ये ये जो आपको मटेरियल दिख रहा है ये मैंने आइज़ा से कॉपी करा है और आइज़ा की चीज़ को किस तरीके से मैंने ड्राफ्ट करा है मैं इंशाल्लाह आपको ये भी सिखाऊंगा। और ये सारा आंसर इसी तरीके से आपके सामने मैंने रख दिया है। अगर आप आइज़ा को देखें तो आइज़ा कहता है evaluate the management instruction and procedure for recording and controlling the result of the entity's physical inventory count. मैंने भी एग्जैक्टली ये लिखा है, evaluate the management instruction procedure for recording and controlling the result of the company's physical inventory count including the third party inventory and inventory at the third party. जो चीज़ ऊपर आपने इवैल्यूएशन में लिखी, जो चीज़ इवैल्यूएशन लिखी, उसको थोड़ा बहुत आपने अपने आंसर में मेरे प्यारे बच्चों लिख देना था और इसके अलावा और कुछ भी नहीं था। इतना आसान सवाल था यार ये, सही है। अच्छा जी, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। A few years back the company has launched a reward points program. A few years back, the company has launched a rewards point program for its customers. For every purchase of rupees 100, customers are entitled to one reward, reward point equivalent to rupees 2, which can be redeemed in the form of cash credit against the future purchase. Each point expire after the 6 months. सही है। Again evaluate the above matter. अगर मैं इवेल्युएट करूं तो मैं कहूं कि यार कंपनी ने एक लॉयल्टी प्रोग्राम दिया हुआ है, रिवॉर्ड्स पॉइंट प्रोग्राम दिया हुआ है, और जब इवेल्युएट करूंगा तो इवेल्युएशन में है क्या? इवेल्युएशन में ये है कि भाई रिस्क ये है, और अगेन ये एम एस ए वन के नौयत का सवाल है, मैंने इसकी बेतहाशा आपको प्रैक्टिस करवाई थी कि अगर वो एक ऊपर अकाउंटिंग की चीज़ आपको बता दे तो उसको उस पर वो आपसे अकाउंटिंग पूछनी है, अकाउंटिंग में नंबर्स नहीं पूछ रहा है, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट एक्सप्लेनेशन, तो वो एम एस ए वन की तैयारी के सवाल यहाँ पे करवा रहा है, एम एस ए वन के सवाल यहाँ पे करवा रहा है। तो इवेल्युएट द अबव मैटर में होगा क्या? इवेल्युएट द अबव मैटर में होगा कि जी देयर इज अ रिस्क, तो इवेल्युएशन ये होगी कि जी कंपनी ने सारा का सारा रेवेन्यू आज ही रिकॉग्नाइज कर दिया। भाई ये इवैल्यूएशन है कि कंपनी ने, अच्छा दूसरा ठीक है जी रेवेन्यू को डेफर तो कर दिया है, रेवेन्यू को डेफर तो कर दिया है, लेकिन डेफर करने के लिए कुछ एस्टिमेट्स इन्वॉल्व किए होंगे ना, कुछ जजमेंट्स वगैरह होंगी, those estimates and judgement may not be reasonable. ये आपने इवेल्युएशन करनी थी मेरे प्यारे बच्चों, ये आपने, और अकाउंटिंग में आपने नंबर्स नहीं बताना था, आपने अकाउंटिंग उसको एक्सप्लेन करनी थी। आपने कहा था मैं जो, जो आपने मुझे आइडेंटिफाइड बाय द टीम, जो ऊपर आपने मुझे इशू बताया है, इससे मेरी इवैल्यूएशन ये है कि यार मैनेजमेंट ने शायद सारा का सारा रेवेन्यू आज ही रिकॉर्ड कर लिया होगा, सही है। सौ रुपये की सेल करी होगी, सौ रुपये की सेल करी होगी, सौ रुपये का रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लिया होगा, हालांकि बाद में, बाद में दो रुपये उसको पे करने पड़ सकते हैं, दो रुपये उसको पे करने पड़ सकते हैं, दो रुपये से कल को मेरा कैश इनफ्लो या इकोनॉमिक बेनिफिट कम हो रहा होगा, उसको मैनेजमेंट ने account for as per I F R S fifteen नहीं किया होगा, या अगर किया भी होगा ना तो सारे प्रोसेस में एजम्पशंस और जजमेंट इन्वॉल्व होती हैं और वो एजम्पशन और जजमेंट रीजनेबल नहीं है। प्यारे बच्चों डेफर्ड सही है, estimates and assumption, substantive procedure की क्लास याद करें, हैंड आउट याद करें, टेक्निक याद करें। हमारे पास एक टेक्निक होती थी जिसका नाम होता था आइज़ा 540। हमारे पास एक टेक्निक होती थी जिसका नाम होता था आइज़ा 540, सही है। मैंने पहली चीज़ ये करी, मैंने पहला स्टेप ये लिखा, मैंने कहा सबसे पहला काम तो मैं ये करूँगा कि जो भी एग्रीमेंट वगैरह है उसको इंस्पेक्ट करूँगा, उसको इंस्पेक्ट करूँगा और इंस्पेक्ट करके देखूँगा क्या, मैं टर्म्स एंड कंडीशन देखूँगा इस रॉयल्टी प्रोग्राम की, मैं टर्म्स एंड कंडीशन देखूँगा रॉयल्टी प्रोग्राम की, क्यों? टू इवेल्युएट कि क्या ये वाकई में एक सेपरेट परफॉर्मेंस एप्लीकेशन है कि नहीं है, क्या ये वाकई में सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है। If the answer is yes कि ये एक सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है, तो इसका रेवेन्यू मैं तभी रिकॉग्नाइज करूंगा जब ये परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो जाएगी। और परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई कब होगी? जब वो आके एक्चुअल मुझसे मांगेगा कि बेटा मुझे दो रुपये का बेनिफिट चाहिए, मैंने आपसे सौ रुपये का माल खरीदा था चार महीने पहले, मुझे दो रुपये का बेनिफिट चाहिए, उस वक्त मेरी परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो जाएगी, उस वक्त मुझे रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। लेकिन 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 मैंने तो भाई पूरे साल में सौ मिलियन की सेल्स की है, सौ मिलियन, इसमें से सौ रुपये से ऊपर की सेल्स कितनी है मुझे वो हाईलाइट करनी पड़ेगी। फिर उसमें से फॉर एग्जांपल वो है निन्यानवे मिलियन, लेट से वो है निन्यानवे मिलियन, इस निन्यानवे मिलियन में से मेरे प्यारे बच्चों कितनी सेल्स ऐसी है जो आपको लगता है कि कस्टमर छः महीने बाद, छः महीने बाद आएगा, छः महीने बाद आएगा। आपको लगता है कि जी फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल उनतीस मिलियन की सेल्स ऐसी है कि जिसमें कस्टमर छः महीने के बाद नहीं आएगा, ये एक्सपायर्ड हो जाएगा, तो मैं बाद में रेवेन्यू रिकॉग्नाइज ना करूं, मेरी आज ही परफॉर्मेंस अपनी सेटिस्फाई हो गई है, उससे रिलेटेड तो मुझे रेवेन्यू आज रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा because ये एक्सपायर्ड हो जाएगा, बाद में क्लेम नहीं करना पड़ेगा मुझे। तो रिमेनिंग जो मेरे पास बच गया, रिमेनिंग मेरे पास जो सत्तर मिलियन बच गए, इस सत्तर मिलियन में से कस्टमर मेरे पास कब आएगा और किस टाइम पे आएगा, ये मुझे एक एक्सपेक्टेशन बनानी पड़ेगी, एक एक्सपेक्टेड वैल्यू मेथड के तहत मुझे डिटरमाइन करना पड़ेगा कि ये प्रोबेबिलिटी है, इतने परसेंट चांसेस हैं इस सौ मिलियन में से इतने परसेंट चांसेस हैं, इतने परसेंट चांसेस हैं कि कस्टमर आके मुझसे ये क्लेम करेगा और इतनी अमाउंट क्लेम कर रहा होगा या इतनी की फ्यूचर में परचेज कर रहा होगा और मुझे इतनी अमाउंट पे करनी पड़ रही होगी। प्यारे बच्चों, इस सारे प्रोसेस में क्या इन्वॉल्व होते हैं? इस सारे प्रोसेस में एस्टिमेट्स एंड जजमेंट इन्वॉल्व होते हैं। आइज़ा 540 की आपने हेल्प लेनी थी, आपने मैनेजमेंट का प्रोसेस समझना था, आपने प्यारे बच्चों मैनेजमेंट का प्रोसेस समझना था, आपने कंट्रोल्स को टेस्ट करना था कि भाई इस पे एजम्पशंस और डेटा के ऊपर कौन ऑथराइज कर रहा है, कौन अप्रूव कर रहा है। आपने एजम्पशंस को चेक करना था कि एजम्पशन रीजनेबल है। और यहाँ पे एजम्पशंस हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, हमारे पास एजम्पशंस क्या है, हमारे पास दो तीन एजम्पशंस है कि कितने आपको लगता है एक्सपेक्टेड वैल्यू मेथड क्या है आपका, कि आपको क्या लगता है कि कितने नंबर ऑफ कस्टमर्स आके क्लेम करेंगे, कितने नंबर ऑफ कस्टमर ऐसे होंगे, कितनी सेल्स ऐसे होंगे जो छः महीने बाद एक्सपायर हो जाएगी, कस्टमर आपके पास नहीं आएगा। इन सारी चीज़ों के ऊपर एजम्पशंस थी। उसको वेरीफाई करने के लिए आप सब्सिक्वेंट डेटा के ऊपर भी काम कर सकते हैं कि सब्सिक्वेंटली कितने क्लेम्स आपके पास आ चुके हैं, ठीक है। प्लस ये बहुत सालों से आपकी डील चल रही है तो आप रेट्रोस्पेक्टिव रिव्यू भी कर सकते हैं कि भाई पिछले साल जो प्रोविजन रिकॉर्ड किया था या पिछले साल जो डेफर्ड रेवेन्यू रिकॉर्ड किया था उसमें से कितनी अमाउंट आपको इस साल एक्चुअल में पे करनी पड़ गई प्यारे बच्चों।
ये इसका पूरा सिलसिला था और इस तरीके से आइज़ा 540 ने आपको हेल्प करनी थी। इस तरीके से आइज़ा 540 ने प्यारे बच्चों आपको हेल्प करनी थी, सही है। तो ये हमारे पास आंसर जो है ये व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा, लेकिन थोड़ा समझने की कोशिश करें कि बच्चे से नॉर्मल गलती क्या हो रही है। और जो मैं आपको स्ट्रेटेजी की बात कर रहा हूँ, बिकॉज मैं एम एस वन पढ़ा रहा हूँ प्यारे बच्चों, ये सवाल एम एस वन से वो कॉपी कर रहा है, सही है। इस तरह की जो वो चीज़ें पूछ रहा है या जो आगे भी इसने एक सवाल में चीज़ें पूछी हैं, ये प्योरली एम एस वन से कॉपी कर रहा है। और मैंने लास्ट बैच में भी आपको बेतहाशा एम एस वन के सवाल कराए थे ताकि इस तरह का सवाल आए तो नंबर्स वाला गेम नहीं है, एक्सप्लेनेशन वाला गेम है। तो एम एस वन की ड्राफ्टिंग कैसे करते हैं मैंने आपको वो भी समझाई थी, सही है। अच्छा देखें यार, आ, एक क्वेश्चन नंबर थ्री था, आठ नंबर, आठ नंबर और चार नंबर, सही है। और ये बीस नंबर का आपके पास सवाल आ गया और सवाल की रिक्वायरमेंट है इवेल्युएट, ये पहली रिक्वायरमेंट है, each of the matter and advise the course of action, advice ये दूसरी रिक्वायरमेंट है, also suggest the implication if any on the audit report, ये तीसरी रिक्वायरमेंट है। और ऑडिट प्रोसीजर पेपर में आपने नहीं लिखने थे, सही है। इस सवाल में आपने ऑडिट प्रोसीजर्स नहीं लिखने थे, कोर्स ऑफ एक्शन लिखना था। बच्चे के लिए मसला क्या होता है, इवेल्युएशन और कोर्स ऑफ एक्शन को वो सही से डिस्क्राइब नहीं कर पाता, ठीक है। अच्छा, इस सवाल को अगर हम गौर से देखें, इस सवाल में बच्चे से दो तीन मिस्टेक्स हुई हैं। पहली, उसने आइज़ा सही से पिक नहीं करा, ठीक है, आ, कि कौन सा आइज़ा इसके ऊपर एप्लीकेबल हो रहा है। दूसरा, जब उसने आइज़ा पिक कर लिया तो उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया इवेल्युएशन में, मतलब अपने आंसर को वो इवेल्युएशन में नहीं लिख पाया और कोर्स ऑफ एक्शन में नहीं लिख पाया, और इसी वजह से वो एक अच्छी रिपोर्टिंग इम्प्लीकेशन भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया, ठीक है। आज की क्लास में हम इंशाल्लाह इसको ये देख लेते हैं कि यार इसका एक अच्छा परफेक्ट आंसर क्या हो सकता था। सवाल पढ़ता हूँ मैं आपके साथ प्यारे बच्चों। You are the audit partner of Nasir Jokhio and Company Chartered Accountants. The following significant matters have arisen at the different audit clients of your firm where the audit field work for the year ended 31 March 2023 has been completed. पहला पार्ट हमारे पास आठ नंबर का है। Night NL had recorded the setup of its production line as capital work in progress in its financial statement for the year ended 31 March 2022. 2022 के सर एक सेकंड रुक जाएं भाई, ऑडिट आप कर रहे हैं 31 मार्च 2023 का, सही है, और आपके पास एक, और सवाल में लिखा हुआ है 31 मार्च 2022, तो इसका मतलब है सर पिछले साल में कुछ मसला है, सही है। और उसने पिछले साल में एक capital work in progress record किया हुआ था amounting to rupees 500 million. Your firm expressed a qualified opinion as it believed that the setup of the production line should have been transferred to the PPE as it was available for use from 1 October 2021, सही है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो छः महीने मतलब अक्टूबर 2021 में ये कैपिटलाइज अवेलेबल फॉर यूज था, तो कैपिटलाइज हो जाना चाहिए था। मैनेजमेंट इसको कैपिटलाइज नहीं करा और मैनेजमेंट उसको उठा के उसको रखा हुआ था सी डब्ल्यू आई पी में, ठीक है। However, in the financial statement For the year ended 31 March 2023, the company has recorded the depreciation for the complete year at the rate of 10% using the straight line method. इस साल उसने पूरा डेप्रिशिएट कर लिया। अच्छा, इस साल डेप्रिशिएट होना भी पूरा चाहिए था। स्ट्रेट लाइन मेथड करा हुआ तो इसका मतलब है कि पिछले साल के मैटर से कुछ रेलिवेंट ही नहीं है। पिछले साल का भी एक डेप्रिसिएशन एक्सपेंस होगा, इस साल का भी 50 मिलियन होगा। अच्छा, as a result the written down value of the production line at the end year was rupees 450 million. The profit before tax was rupees 300 million and rupees 220 million for the year ended 31 March 2022 and 31 March 2023 respectively. प्यारे बच्चों, बड़ा ही ज़बरदस्त सवाल आए के आपने पूछा है और जो सवाल में एक डेट आ रही है ना, 31 मार्च 2022, 31 मार्च 2022, इसका मतलब है पिछले साल एक। अच्छा, इस सवाल को अगर आप गौर से देखें तो प्यारे बच्चों एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि इसके अंदर आइजा 710 एप्लीकेबल है, ठीक है। उसके बाद उसने आपको नंबर्स भी दिए हुए हैं। जब नंबर्स आपको दिए हुए तो इसका मतलब है आइजा 320 भी यहाँ पे एप्लीकेबल है मटीरियलिटी, ठीक है। और फिर उसने कोर्स ऑफ एक्शन और रिपोर्टिंग इम्प्लीकेशंस भी आपसे पूछी है। योर फर्म हैज़, सवाल में लिखा है योर फर्म एक्सप्रेस और क्वालिफाइड ओपिनियन, इसका मतलब है आइजा 510 यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगा मेरे प्यारे बच्चों, बिकॉज ओपनिंग बैलेंस का कोई मसला नहीं है। पिछले साल आप ही ने ऑडिट किया हुआ था इसका और आप सेम ऑडिटर थे और आपने ही क्वालिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस कर दी थी। इस सवाल को अगर आप थोड़ा सा गौर से समझने की कोशिश करें, देखें बच्चों, 2000 फर्स्ट अक्टूबर 2021 को वो जो प्लांट था आपका वो अवेलेबल फॉर यूज़ था, ठीक है। आपका ईयर एंड था 31 मार्च 2022, सही है, 31 मार्च 2022 था। फर्स्ट जन अक्टूबर 2021 को अवेलेबल फॉर यूज़ था। मैनेजमेंट ने उसको क्लासीफाई किया हुआ था सी डब्ल्यू आई पी। आप कह रहे थे कि सी डब्ल्यू आई पी नहीं होना चाहिए, ये पी पी होना चाहिए, और चूंकि ये पी पी होना चाहिए तो 6 महीने का डेप्रिसिएशन एक्सपेंस भी रिकॉर्ड होना चाहिए, जो कि 500 मिलियन का, अगर मैं यूजफुल लाइफ देखूँ सवाल में तो इसकी यूजफुल लाइफ कितनी दी हुई है भाई, 10% using the straight line method, तो इसका मतलब है साल का 50 मिलियन हो गया, 6 महीने का 25 मिलियन हो गया, तो 25 मिलियन का एक डेप्रिसिएशन एक्सपेंस रिकॉर्ड होना चाहिए था, सही है। अच्छा, अमाउंट कितने की है भाई, अमाउंट को भी देख लेते हैं थोड़ा सा। अमाउंट हमारे पास सवाल में मौजूद है, सवाल में मौजूद है 500 मिलियन की, 500 मिलियन का ये पूरा अमाउंट था। अच्छा, इसको अगर मैं गौर से देखूं तो मेरे पास ये जो अमाउंट इन्वॉल्व है ये 500 मिलियन की है, ठीक है जी, और 25 मिलियन का इसके ऊपर डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है। अच्छा, पिछले साल का अगर मैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी देख लूँ तो मेरे पास पिछले साल का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 300 million and 220 million for the end March 2022, तो 300 मिलियन का 5% भी अगर मैं ले लूँ तो मेरी मटीरियलिटी बनती है 15 मिलियन, सही है। 300 का 5% मेरे ख्याल से 15 मिलियन ही बनेगा, तो 15 मिलियन मेरी मटीरियलिटी बनती है पिछले साल की, ठीक है जी। और 25 मिलियन का डेप्रिसिएशन एक्सपेंस का मसला था और 500 मिलियन का C W I P P P का मसला था। 31 मार्च 2022 को ऑडिटर ने क्वालिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस कर दी, क्वालिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस कर दी। क्यों? बिकॉज ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है 31 मार्च 2022 के, इसमें सी डब्ल्यू आई पी आ रहा है 500 मिलियन का, सी डब्ल्यू आई पी आ रहा है 500 मिलियन का, आना क्या चाहिए था? पी पी आना चाहिए था 500 मिलियन का और इसके अगेंस्ट एक एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन आना चाहिए था 25 मिलियन का और ये नेट अमाउंट बननी चाहिए थी आपकी 475 मिलियन की। अच्छा, अब आप आ गए 31 मार्च 2023 का ऑडिट करने के लिए और मैनेजमेंट ने उसको पूरे साल डेप्रिशिएट कर दिया, तो इसका मतलब है 31 मार्च 2023 में पीपी मेरे पास आ रहा होगा 500 मिलियन का और मेरे पास जो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन आ रहा होगा वो आ रहा होगा 50 मिलियन का, पूरा से डेप्रिशिएट करा है और पीपी रिकॉर्ड हो रहा होगा मेरे पास 475 मिलियन का, सी डब्ल्यू आई पी मेरे पास जीरो आ रहा होगा। मैनेजमेंट ने जो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए होंगे। प्यारे बच्चों, सामने सामने सारी चीज़ें आपको तैरते हुए दिख रही हैं। एक पिछले साल की मिस स्टेटमेंट एग्जिस्ट करती थी इवैल्यूएशन। अगर इस पूरे सवाल को मैं देखूं तो मेरे सवाल से कुछ इन्फॉर्मेशन को यूज़ करना था, उसके बेसिस पे मैंने इवेल्युएट करना था, उस इवेल्युएशन के बेसिस पे कोर्स ऑफ एक्शन बताने थे और कोर्स ऑफ एक्शन के बेसिस पे मैंने रिपोर्टिंग इम्प्लीकेशंस को एक्सप्लेन करना था। प्यारे बच्चों, क्वेश्चंस आपके सामने है कि एक मिस स्टेटमेंट पिछले साल एग्जिस्ट करती थी, अगर वो इस साल क्या मैटर रिजॉल्व हो गया है? सर मैटर अभी भी रिजॉल्व नहीं हुआ, ठीक है, मैटर रिजॉल्व नहीं हुआ। अगर मैटर रिजॉल्व हो भी जाए लेट से, सही है, तो क्या मैनेजमेंट इसको प्रॉपर्ली अकाउंट फॉर कर दिया, तो बात रेलिवेंट है नहीं। सर मैटर रिजॉल्व नहीं हुआ, लेकिन सर अगर मैं देखूं तो पिछले साल सी डब्ल्यू आई पी 500 का आ रहा है और इस साल जीरो आ रहा है, क्या ये दोनों नंबर्स आपस में कंपेरेबल हैं? क्या ये दोनों नंबर्स आपस में कंपेरेबल हैं? सर ये दोनों नंबर्स आपस में कंपेरेबल नहीं है। इसी तरीके से पीपी इस साल 500 आ रहा है, इस साल 500 आ रहा है, पिछले साल मैनेजमेंट ने पीपी को जीरो दिखाया हुआ था, सही है, तो क्या ये दोनों नंबर आपस में कंपेरेबल हैं? ये दोनों नंबर आपस में कंपेरेबल नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी आपस में कंपेरेबल नहीं है। तो अगर मैटर आपका रिजॉल्व नहीं भी हुआ, नहीं भी हुआ, कंपेरेबिलिटी और रेलिवेंट, अगर तो रेलिवेंट है तो फिर तो क्वालिफाइड ओपिनियन है। अगर आपको लगता है रेलिवेंट नहीं भी है, इसके बावजूद भी आपको क्वालिफाइड ओपिनियन या मॉडिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस करनी पड़ेगी, because the numbers are not comparable, सही है, नंबर्स आर नॉट कंपेरेबल। अच्छा, करस्पॉन्डिंग और कंपेरेटिव से थोड़ा सा बच्चा कंफ्यूज हुआ होगा, उसकी टेक्निक ये प्यारे बच्चों, सवाल में लिखा हुआ है कि आप ऑडिट कर रहे हैं इकतीस मार्च 2023 का, तो इसका मतलब है आप तेईस के लिए ऑडिटर हैं, आप बाईस के लिए आप ओपिनियन जो है वो मार्च तेईस पे एक्सप्रेस करेंगे, मार्च बाईस पे एक्सप्रेस नहीं करेंगे। कंपेरेटिव एफएस का मसला नहीं था, करस्पॉन्डिंग फिगर का मसला था। तो मैंने तो बड़े आराम से फिर कोर्स ऑफ एक्शन में कहा इवैल्यूएशन, मैं कहूँगा पिछले साल एक मिस स्टेटमेंट थी जिसके ऊपर एक क्वालिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस की गई थी, जिसके ऊपर एक क्वालिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस की गई थी। अगर तो वो मैटर क्या रिजॉल्व हो गया? नहीं सर, मैटर तो रिजॉल्व नहीं हुआ, सही है, तो क्या वो मेरे लिए रेलिवेंट है?
ठीक है। अच्छा, कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा? मैं मैनेजमेंट को कहूंगा भाई शाबाश, चलो जल्दी से रीस्टेट करो, जल्दी से रीस्टेट करो, इसको ठीक करो, इसको ठीक करो। अगर तो मैनेजमेंट रीस्टेट कर देती है तो मेरी रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन क्या होगी? मैं एक अनमोडिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस करूंगा और चाहूं तो एम्फेसिस मैटर पैराग्राफ दे सकता हूं। लेकिन अगर मैनेजमेंट इसको ठीक नहीं करती तो मैं कहूंगा, तो मैं कहूंगा कि यार एक पिछले साल मिस स्टेटमेंट थी जो कि इस साल रिजॉल्व नहीं हुई, अगर तो रेलिवेंट है तो मैं इस साल को भी क्वालिफाइड ओपिनियन दे दूंगा, और अगर इस साल रेलिवेंट नहीं है तो कंपेरेबिलिटी के बेसिस पे मैं क्वालिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस कर दूंगा प्यारे बच्चों। तो इसका डिटेल्ड आंसर, इसका डिटेल्ड आंसर मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ऑलरेडी मौजूद है। किस तरीके से misstatement exists in the prior on which qualified opinion was expressed and the matter is not resolved in the current period. सही, मैटर अभी तक रिजॉल्व नहीं हुआ है, ठीक है। Course of action, the auditor shall request the management to properly account for and disclose as per IAS 10, that is restatement. Course of action आपने बताना था। If management agree, the auditor shall express, किस चीज के ऊपर एग्री कर जाएगी? रीस्टेटमेंट के ऊपर एग्री कर जाएगी। The auditor shall express an unmodified opinion on 2023, सही है, and may refer to the restatement disclosure in the emphasis matter paragraph. लेकिन अगर मैनेजमेंट रीस्टेट नहीं करती, if the management do not agree and the auditor believes that the matter is relevant in the current period, auditor shall express the qualified opinion. Even if the matter is not relevant in the current period, it may still be relevant for the auditor to qualify the opinion because of the effect of the unresolved matter on the comparability of the current and the corresponding figures. प्यारे बच्चों, तो ये रिपोर्टिंग इम्प्लीकेशन मेरे पास आइजा 710 में लिखी हुई थी। रेलिवेंट है, रेलिवेंट नहीं है, आपने सारी पॉसिबल इम्प्लीकेशन उसको बतानी थी। ये आपके पास एक 8 नंबर का उसने इस तरीके से सवाल पूछा था कि जो क्वेश्चंस में आपको डेट्स लिखी हुई थी वो आपने बतानी थी, उससे आपने इवेल्युएशन बताना था, इवेल्युएशन से कोर्स ऑफ एक्शन बताना था, कोर्स ऑफ एक्शन से रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन बतानी थी। चारों कॉलम आपस में लिंक्ड होने चाहिए प्यारे बच्चों। हैपहैज़र्ड एक पैराग्राफ में आंसर नहीं होना चाहिए था, आपके चारों कॉलम एग्जैक्टली लिंक्ड होने चाहिए थे, तभी जाके आपको मार्क्स मिलेंगे। अच्छा, आगे मजीद पढ़ते हैं प्यारे बच्चों। DL has DL has financing arrangement that are set to expire and outstanding amounts are payable on 19 June 2023, 19 June 2023. However, the DL's management has not made any assessment regarding how the company would manage without this financing arrangement. Further, no disclosure have been made regarding the uncertainty that may arise from the situation. प्यारे बच्चों, सबसे पहली चीज़ तो आप ये देख लें, सवाल में आपको डेट क्या दी हुई है, 19 जून 2023 की। आप ऑडिट कर रहे हैं, आप ऑडिट कर रहे हैं, आप ऑडिट कर रहे हैं 31 मार्च 2023 का, ठीक है। और इसकी वजह से एक अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट हो सकती है जिसको मैनेजमेंट ने कोई भी डिस्क्लोजर नहीं दिया। However, no disclosure has been made regarding the uncertainty. इसको अगर गौर से देखें प्यारे बच्चों, इसको गौर से देखें, दो चीज़ समझने की कोशिश करिएगा। आपका ईयर एंड है, आपका ईयर एंड है 31 मार्च 2023, ठीक हो गया मेरे बच्चों। अच्छा, जून 2023 में आपकी एक फाइनेंसिंग एक्सपायर्ड होने जा रही है। मैनेजमेंट के पास इसका फ़िलहाल कोई प्लान नहीं है, इसकी कोई असेसमेंट मैनेजमेंट ने नहीं करी कि अगर तो ये फाइनेंसिंग एक्सपायर्ड हो जाएगी तो फिर हमारे पास पैसा कैसे आएगा, और इसके बेसिस पे अगर कोई अनसर्टेनिटी अराइज होती है, जब असेसमेंट करेगी तो अनसर्टेनिटी होगी, और अगर कोई अनसर्टेनिटी अराइज होती है तो इसका कोई भी डिस्क्लोजर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं दिया हुआ। सही है प्यारे बच्चों, सबसे पहली चीज़, सबसे पहली चीज़ आपने सवाल में क्या करना है, आपने सवाल में इवेल्युएशन, ये सवाल दिया हुआ है इसके बेसिस पे द इवेल्यूशन इस पहला कॉन्सेप्ट आपने I S one का देना था, पहला कॉन्सेप्ट आपने I S one का देना था, और I S one के हिसाब से आपने कहना था कि जी हर मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न की असेसमेंट करनी है at least for the period of twelve months, at least for the period of twelve months. इसका मतलब है इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस से लेके एटलीस्ट इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक, और उसके बियॉन्ड भी जा सकते हो। मैनेजमेंट ने असेसमेंट करनी है, किस चीज़ की असेसमेंट करनी है, गोइंग कंसर्न की असेसमेंट करनी है। ठीक है, ये आपने इवैल्यूएशन में लिखना था कि असेसमेंट करनी है। कोर्स ऑफ एक्शन, मैं मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई काइंडली गोइंग कंसर्न की असेसमेंट करिए, एटलीस्ट बारह महीने की करिए, और उसमें आप ये बताएं कि अगर आपके पास ये फाइनेंसिंग एक्सपायर्ड हो जाएगी तो आपके पास क्या प्लान है, आप किस तरीके से अपने बिजनेस को कंटिन्यू कर सकते हैं। That would be my course of action. अब मेरी बात सुनिएगा, बच्चा कंफ्यूज कहाँ पे होता है, बच्चा कंफ्यूज होता है कोर्स ऑफ एक्शन में। मेरी एक टेक्निक आप सुन लें, ये इंशाल्लाह आपको बड़ा काम देगी। प्यारे बच्चों, जब मैंने कोर्स ऑफ एक्शन लिखना है, जब मैंने कोर्स ऑफ एक्शन लिखना है, मैं कोशिश ये करूंगा कि कोर्स ऑफ एक्शन यहाँ पे कौन सा आइजा ट्रिगर कर रहा है, यहाँ पे आइजा ट्रिगर कर रहा है आइजा पाँच सौ सत्तर गोइंग कंसर्न। ठीक है जी, यहाँ पे आइजा, तो आप याद करें आइजा पाँच सौ सात के ऑब्जेक्टिव क्या आते हैं। पहला ऑब्जेक्टिव था to obtain sufficient appropriate audit evidence about the going concern assumption. दूसरा ऑब्जेक्टिव था if the going concern assumption is appropriate, determine whether material uncertainty exist, इस चीज़ के ऊपर भी सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस लेने थे। और तीसरा था आपकी रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन, क्लास में इसी तरीके से पढ़ा था। प्यारे बच्चों, ये जो दो चीज़ें आ रही हैं, ये जो दो चीज़ें आ रही हैं, ये आपका कहलाएगा कोर्स ऑफ एक्शन, ये आपका कहलाएगा कोर्स ऑफ एक्शन। कि जी इस सवाल में आप मैनेजमेंट से क्या कहेंगे, आप मैनेजमेंट को कहेंगे my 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 course of action would be कि I will request the management to perform the going concern assessment, and if the management perform the going concern assessment as an auditor I will obtain the sufficient appropriate audit evidence regarding the going concern assumption, whether that assumption is reasonable or not. Second, if the going concern assessment या going concern assumption is appropriate, I would assess, my course of action would be to assess whether a material uncertainty exists. मैं ऑडिट प्रोसीजर नहीं लिख रहा हूं, मैं उसको बता रहा हूं कि मैं ये काम करूंगा। सही है, जैसे मैं अपनी टीम को बता रहा होता हूं, जैसे आप, आप माशाल्लाह फर्म में, मैं माशाल्लाह फर्म में हूं, जैसे हम टीम में बात कर रहे होते हैं कि भाई ये मसला हो गया यार, ये काम कर लो, ये काम कर लो, ये, ये आपका एक कोर्स ऑफ एक्शन था जो आइजा का स्कोप या ऑब्जेक्टिव होता है, आपने वो उसको सिर्फ बताना था। तीसरी चीज़ रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन। प्यारे बच्चों, रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन बड़ी आसान है। रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन आपने मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करी, आपने मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करी कि भाई गोइंग कंसर्न की असेसमेंट कर लीजिए।
या तो मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न की असेसमेंट प्यारे बच्चों की होगी या मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न की असेसमेंट नहीं की होगी, ठीक है। अगर मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न की असेसमेंट नहीं करी, it will be considered as a scope limitation. अगर इसका इंपैक्ट मटीरियल है प्यारे बच्चों तो क्वालिफाइड, मटीरियल प्लस परवेजिव है तो डिस्क्लेमर, रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन सही है। अगर मैनेजमेंट ने गोइंग कंसर्न की असेसमेंट कर ली तो फिर आप देखेंगे कि क्या गोइंग कंसर्न एजम्पशन अप्रोप्रिएट है, या तो गोइंग कंसर्न एजम्पशन अप्रोप्रिएट होगी या गोइंग कंसर्न एजम्पशन अप्रोप्रिएट नहीं होगी। अगर तो गोइंग कंसर्न एजम्पशन अप्रोप्रिएट है तो आप एक और सवाल पूछेंगे जो पर कोर्स ऑफ एक्शन में आपने कहा था कि क्या मटीरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। अगर तो मटीरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है, हाँ जी करती है, नहीं जी नहीं करती, तो क्या मैनेजमेंट ने मटीरियल अनसर्टेनिटी को डिस्क्लोज किया हुआ है, क्या एडिक्वेटली डिस्क्लोज किया हुआ है? हाँ जी डिस्क्लोज किया हुआ है, नहीं जी डिस्क्लोज नहीं किया हुआ। अगर मैनेजमेंट ने मटीरियल अनसर्टेनिटी को डिस्क्लोज किया हुआ है तो आप अनमॉडिफाइड ओपिनियन देंगे और material uncertainty relating to going concern का सेक्शन इंक्लूड कर देंगे। और अगर मैनेजमेंट इसको एडिक्वेट डिस्क्लोज नहीं करा तो it will be considered misstatement. अगर इंपैक्ट मटीरियल है तो क्वालिफाइड, मटीरियल प्लस परवेजिव है तो एडवर्स ओपिनियन आ जाएगा। अगर मटीरियल अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट नहीं करती तो आप अनमॉडिफाइड ओपिनियन देंगे, लेकिन इस मैटर को अगर आप चाहें तो की ऑडिट मैटर में इंक्लूड कर सकते हैं, बिकॉज आपका टाइम लग रहा है, एफर्ट्स लग रही हैं प्यारे बच्चों। और अगर गोइंग कंसर्न एजम्पशन अप्रोप्रिएट नहीं है, इस चीज़ को अगर आप चाहते भी तो पेपर में ना लिखेगा, बिकॉज आठ नंबर का सवाल है, ठीक ठाक रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन में लिख चुका हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको भी पेपर में एक्सप्लेन कर सकते हैं। इस तरीके से प्यारे बच्चों हमने थोड़ा सा पेपर को अटैम्प्ट करना था, थोड़ा सोचना था। इस सवाल में आपको पेपर में देखिए मसला क्या हुआ, तीन घंटे का पेपर था, या तो बच्चे ने बहुत ज़्यादा सोच लिया। क्यों ज़्यादा सोच लिया? बिकॉज उसका प्रैक्टिस नहीं थी, कॉन्सेप्चुअली साउंड नहीं था, किताब रेफर नहीं की भी थी, लिखने का पता नहीं था कि इवैल्यूएशन में क्या लिखते हैं, कोर्स ऑफ एक्शन में क्या लिखते हैं, ड्राफ्टिंग टेक्निक अगर उसको नहीं पता और आइजा 570 के वो क्या कहते हैं हैंड आउट रीड कर चुका है या किताब रीड कर चुका है या फ्लो चार्ट और वो रोड मैप और माइंड मैप इस तरह की चीज़ें रीड कर चुका है और इसको लिखना ही नहीं आता प्यारे बच्चों, तो पेपर में पास करना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। अगर आप पेपर में बैठ कर सोच रहे हैं कि मैंने आंसर को स्टार्ट कहाँ से करना है, लिखना क्या है, इसमें क्या लिखना है, इसमें क्या लिखना है, आप तीन घंटे का ADVANCED AUDIT का पर्चा पास नहीं कर सकते प्यारे बच्चों। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि प्रैक्टिस आपकी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि इसमें ये लिखना है, इसमें ये लिखना है, ये टेक्निक अवेलेबल है, यहाँ किताब हेल्प करेगी, यहाँ किताब हेल्प नहीं करेगी, इस सवाल में किताब को रेफर करने की ज़रूरत थी या इस किताब में किताब को रेफर करने की ज़रूरत नहीं थी। इन सारी चीज़ों की प्रैक्टिस आप आज करेंगे, अभी करेंगे, तब जाके आप पेपर में अटैम्प्ट कर सकेंगे प्यारे बच्चों। अगर आप पेपर में बैठ के सोच रहे हैं कि इसमें मैंने क्या लिखना है, कौन सा आइजा है, पहला स्टार्ट क्या करूं, एंड क्या करूं, कॉलम बनाऊं नहीं बनाऊं, पैराग्राफ लिखूं, सब कुछ एक ही पैराग्राफ में डाल दूं, अगर आप पेपर में बैठ के ये सोच रहे हैं तो आपका पास करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो कोशिश करें यार थोड़ा सा कि सिस्टमेटिक और डिसिप्लिन वे में चले। और जो मैंने कैलेंडर आपको दिया हुआ है प्यारे, जिसमें हमने हर वीक का टारगेट रखा हुआ है, हर वीक हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, आप लेक्चर्स अटेंड कर रहे हैं, मैं मेहनत कर रहा हूँ, उसको मजीद एडिशनल प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, फ्लो चार्ट्स वगैरह सारी चीज़ें, तो कोशिश करें कि यार वो कैलेंडर आपने लाजमी फॉलो करना है। ये नहीं हो सकता कि पेपर से एक महीने पहले आप ADVANCED AUDIT उठाने बैठे और आप कहें कि यार मैं पेपर पास कर लूँगा, चांसेस बड़े कम होते हैं, सही है। अगर हम हर वीक मेहनत करते रहेंगे, हर वीक दो तीन अज्जा के ऊपर करते रहेंगे, उसके ऊपर जितने भी पॉसिबल सवाल आ सकते हैं उसको जब देखेंगे तभी हमारे चांसेस है कि हम पेपर पास कर लेंगे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह वापस मुलाकात होती है बकिया सवालात के साथ। Thank you so much.